हाय एवरीवन, आज मैं पालक पत्ते और गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी फरे की रेसिपी लेके आई हूँ। इसे आप पालक फरा भी बोल सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है। तो आइए बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं पालक पत्ते को ले ली हूँ अच्छे से धो करके, और यहाँ पर हम पीस लेंगे उसे और उसमें मैं मिर्ची डाल दूँगी और इसे अच्छे से पीस लेना है। चाहे तो आधा कप जितना पानी डाल सकते हो आप या बिना पानी के भी पीस सकते हो। तो देखिए ये पीस कर तैयार हो गई है। तो यहाँ डेढ़ कटोरी जितना मैं गेहूं का आटा ले लूँगी, क्योंकि मैं गेहूं के आटे से बना रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए सेंधा नमक डाल रही हूँ, थोड़ा सा ही डाल रही हूँ। और इसी से ही हम आटा लगाएंगे। जो पिसा हुआ पालक का जो घोल है ना, उसी से ही हमको आटा लगाना है। और घोल में मैं नमक नहीं डाली हूँ, क्योंकि आटा में मैं नमक डाली हूँ इसीलिए। तो देखिए इसे अच्छे से हमको मिक्स करते हुए आटा लगा लेना है। तो इसका आटा हमको जैसे हम रोटी के लिए तैयार करते हैं ना आटा, वैसे ही लगाना है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा सा घोल डाल करके बढ़िया से इसका आटा मैं लगा ले रही हूँ। और देखिए इस तरीके से, और बहुत टेस्टी लगता है। चाहे आप बच्चों को इसको टिफ़िन में भी दे सकते हो, नाश्ते में खा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए गूंद चुकी है आटा। तो यहाँ पर मैं रात को ही चना दाल भिगा कर रख दी थी। तो ये एक कटोरी जितना चना दाल है और अच्छे से फूल गई है। तो आइए इसे पीस लेते हैं। तो यहाँ पर मैं हरी मिर्ची डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैं दो हरी मिर्ची डाल रही हूँ, आप स्वाद अनुसार डाल लीजिएगा। एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा, चार से पाँच मैं लहसुन की कली, थोड़ा सा नमक डाल करके इसे अब पीस लूँगी। थोड़ा दरदरा ही पीसना है। और लहसुन अदरक आपको पसंद नहीं है तो आप सिंपल भी बना सकते हो। तो देखिए इसमें एक दो दाना रह जाता है, तो टेंशन की कोई बात नहीं है। एक चम्मच जितना यहाँ जीरा डाल दी, आधा चम्मच जितना गरम मसाला डाल दी, आधा चम्मच से भी कम चाट मसाला और यहाँ हल्दी पाउडर आधा चम्मच से भी कम, दो चम्मच जितना सफ़ेद तिल डाल दी हूँ। तो यहाँ पर धनिया पत्ती आप ज़्यादा कम अपनी इच्छा से कर सकते हो या बिना धनिया पत्ती डाले भी आप बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं धनिया पत्ती डाल करके अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। आटा भी बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पर देखिए पेड़े तोड़ लेती हूँ इस तरीके से, बड़ा बड़ा ही तोड़ेंगे और इसको बड़ा बड़ा बेल करके छोटा छोटा ग्लास कटोरी से काट लेंगे। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं आटा डस्ट कर दी हूँ। अच्छे से आटा लगाकर बेलेंगे, गेहूं का आटा ही लगा रही हूँ बेलने के लिए। तो यहाँ पर हमको मोटा नहीं बेलना है, अच्छा पतला बेलना है, तभी जब हम भाप से इसे पकाएंगे तो ये अच्छे से पक जाएगी। तो देखिए इस तरीके से पतला बेलना है एकदम। तो ये बिल्कुल तैयार है। आइए अब इसे हम ग्लास से काट लेते हैं। चाहे तो कटोरी से भी काट सकते हो, चाहे इसे छोटा भी काट सकते हो, चाहे तो इसे बड़ा भी काट सकते हो। तो देखिए इतना पतला इसे बेलना है।
तो यहाँ पर सबको बेल के तैयार कर ली हूँ। अब स्टफिंग भर देंगे हम फरों में और इस तरीके से एकदम ज़्यादा भी नहीं भरना है, एकदम कम भी नहीं भरना है। तो देखिए इस तरीके से भर के हमको ऊपर से दबा दबा के अच्छे से सील कर देना है। और यदि एकदम ज़्यादा भरेंगे तो सील नहीं हो पाएगी और उबालते समय फट जाएगी, तो इसलिए कम ही डालिएगा। तो इसी तरीके से मैं सबको तैयार कर लूँगी। देखिए इस तरीके से। और ये बहुत ही हेल्दी नाश्ता है क्योंकि हमने इसे पालक के घोल से आटा लगाया है और इसमें चना दाल भी है, तो बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो और जो वेट लॉस कर रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा क्योंकि इसमें बहुत कम ऑयल लगता है। तो देखिए सारे तैयार कर ली हूँ। अब फ़रों को हम उबाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इडली साचा में उबाल रही हूँ, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसमें उबाल सकते हो, कढ़ाई गंजी में भी उबाल सकते हैं वैसे तो। तो इसमें मेरे को सहूलियत लगता है, जल्दी से उबल जाता है। तो देखिए दस मिनट में ये बिल्कुल तैयार है उबल कर। तो यहाँ पर ठंडा होने के बाद मैं काट रही हूँ। तो आप दो टुकड़ा या तीन टुकड़ा जितना भी आपको पीस चाहिए उस हिसाब से आप काट सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैं काट रही हूँ और काटने के बाद जब इसमें तड़का लगता है ना तो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाता है ये। तो यहाँ पर देखिए सबको मैं काट करके तैयार कर ली हूँ। अब तड़का लगा लेते हैं। तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच में तेल डाल दी हूँ, सरसों डाल दी, अब यहाँ पर सफ़ेद तिल डाल दी, तो दो चम्मच सफ़ेद तिल डाल रही हूँ, इससे टेस्ट अच्छा आता है। कड़ी पत्ता डाल रही हूँ और यहाँ पर देखिए फ़रों को डाल करके अच्छे से तड़का लगा लेंगे, एकदम क्रिस्पी कर लेंगे उलट पलट करके। देखिए इस तरीके से आप ऐसे भी खा सकते हो उबला हुआ फरा को, बहुत वो भी टेस्टी रहता है, पर तड़का लगाने से ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। और मैं इसके लिए टमाटर की चटनी तैयार की थी। और आज की वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा अच्छी लगती है तो शेयर भी कर सकते हो और जाते जाते सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो जल्द मिलती हूँ एक नई video में टेस्टी recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।